विद्यार्थियों, आज के हमारे इस वीडियो में हम पंथ निरपेक्षता के बारे में डिस्कस करेंगे। पंथ निरपेक्षता का ये जो टॉपिक है, ये स्नातक द्वितीय वर्ष के जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बेहद उपयोगी है। इसके अंतर्गत हम पंथ निरपेक्षता का क्या अर्थ है, पंथ निरपेक्षता को भारतीय संविधान में कौन से संवैधानिक संशोधन द्वारा जोड़ा गया, इसके अंतर्गत कौन कौन से संविधान में प्रावधान किए गए हैं, इन सब के बारे में आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। पंथ निरपेक्षता एक विचारधारा है जिसके अनुसार जीवन में भौतिक और आर्थिक मूल्य प्राथमिक होते हैं, धार्मिक एवं आध्यात्मिक मूल्य द्वितीयक बन जाते हैं। पंथ निरपेक्षता के प्रभाव से समाज में धार्मिक और पारलौकिक मूल्यों का ह्रास तथा समाज में वैज्ञानिक प्रवृत्ति का विकास है वो दिखलाई देता है। पंथ निरपेक्ष राज्य है, हम किसको पंथ निरपेक्ष राज्य की संज्ञा देंगे? तो पंथ निरपेक्ष राज्य जो होता है उसके अंतर्गत राज्य और धर्म के बीच एक प्रकार से अलगाव होता है। राज्य है वो धर्म से तटस्थ होता है। पंथ निरपेक्षता का यह अभिप्राय नहीं है कि राज्य धर्म का विरोधी होगा, बल्कि धर्म व्यक्ति की आस्था का विषय है और धर्म का राज्य से कोई संबंध नहीं है। पंथ निरपेक्ष राज्य का अभिप्राय है कि राज्य के द्वारा निर्मित सामाजिक और आर्थिक नीतियां हैं वो धर्म से किसी भी प्रकार से प्रभावित नहीं होंगी। भारतीय संविधान में पंथ निरपेक्ष राज्य का जो विचार है वो अंतर्निहित है। राज्य के द्वारा धर्म के आधार पर किसी भी नागरिक के साथ किसी प्रकार का कोई भेदभाव है वो नहीं किया जाएगा। ये भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद पंद्रह है उसमें लिखा हुआ है। राज्य के अंतर्गत नियुक्ति और सेवाओं में धर्म के आधार पर भी किसी प्रकार का विभेद है वो नहीं किया जाएगा। ये प्रावधान भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद सोलह दो है उसके अंतर्गत किया गया है। भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद उनतीस दो है उसके अंतर्गत यह कहा गया है, यह प्रावधान किया गया है कि राज्य द्वारा अनुदान प्राप्त जो शिक्षण संस्थाएँ हैं उनमें धर्म के आधार पर प्रवेश पर प्रतिबंध नहीं होगा। धर्म को अंतःकरण से मानने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता है, वो अनुच्छेद पच्चीस एक के अंतर्गत भारतीय नागरिकों को प्रदान की गई है। इससे यह स्पष्ट होता है कि धर्म व्यक्ति की आस्था का विषय है। भारत में राज्य और धार्मिक गतिविधियों के मध्य सैद्धांतिक दूरी की संकल्पना है, उसका विकास किया गया है। अतः धर्म का हस्तक्षेप राज्य की गतिविधियों में नहीं होगा, परंतु राज्य के द्वारा धार्मिक गतिविधियों में हस्तक्षेप है, वो किया जा सकता है। भारत में पंथ निरपेक्षता का जो आशय है, वो ये है कि धर्म और राज्य के बीच अलगाव भी नहीं है, बल्कि राज्य के द्वारा सभी धर्मों को समान दृष्टि से देखा गया है, समान दर्जा सभी धर्मों को प्रदान किया गया है। उनके अनुसार भारत में राज्य के द्वारा धार्मिक समुदायों को प्रदान की गई सहायता है, वो इसी का उदाहरण है। राज्य के द्वारा धार्मिक रूढ़ियों को समाप्त करने के लिए भी विधि का निर्माण है, वो किया गया है। इसलिए भारतीय जो पंथनिरपेक्षता की जो संकल्पना है, वो समकालीन बहुलतावादी समाज के लिए अधिक उपयुक्त है। भारतीय संविधान जो निर्माता थे, उन्होंने पंथ निरपेक्षता को शासन का मूलभूत आधार माना। भारतीय संविधान के विभिन्न भागों में पंथ निरपेक्षता का जो सिद्धांत है, उसको अपनाने का प्रयास किया और उसको अपनाया, क्योंकि संविधान में एक और सभी को धार्मिक स्वतंत्रता है, वो प्रदान की गई है। तो दूसरी ओर जो अल्पसंख्यक हैं, उनके लिए विशेष शैक्षणिक और सांस्कृतिक अधिकार हैं, वो उनको प्रदान किए गए हैं। संविधान की इसी मूल भावना को और अधिक प्रभावी बनाने के लिए बयालीसवां संविधान संशोधन है, वो उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया। प्रस्तावना में पंथ निरपेक्षता शब्द है, उसको जोड़ा गया। उच्चतम न्यायालय ने भी जो एस आर मुंबई वाद जो था, उसमें यह कहा गया कि पंथ निरपेक्षता है, वो भारतीय संविधान का आधारभूत या मौलिक ढांचे का भाग है। भारत में पंथ निरपेक्षता का यदि अभिप्राय जानने का प्रयास करें तो भारत में पंथ निरपेक्षता के संबंध में हमारे जो पूर्व मुख्य न्यायाधीश थे राजेंद्र गडकर, उन्होंने पंथ निरपेक्षता को अलग अलग तरीकों से परिभाषित किया है। उनके अनुसार राज्य का कोई धर्म नहीं होगा। पंथ निरपेक्षता का अभिप्राय अधार्मिक या धर्म विरोधी होना नहीं है। इसके अंतर्गत सभी धर्मावलंबियों को समान स्वतंत्रता प्रदान की जाती है। नागरिकों को धर्म के द्वारा सामाजिक एवं आर्थिक समस्याओं को हल करने में किसी प्रकार की कोई बाधा उत्पन्न नहीं होती है। न्यायपालिका के द्वारा यह स्पष्ट कहा गया है कि भारत में पंथ निरपेक्षता का सकारात्मक अर्थ है, जिसके अनुसार राज्य के द्वारा सभी धर्मों को सम्मान समझा जाएगा और सभी धर्मों का सम्मान किया जाएगा।
राज्य न तो किसी धर्म का <clears throat> विरोध करेगा, राज्य नहीं किसी धर्म का संरक्षण प्रदान करेगा। राज्य की नज़रों में सभी धर्म समान हैं। राज्य सभी नागरिकों को यह स्वतंत्रता प्रदान करता है कि वो अपने अंतःकरण के आधार पर जिस धर्म को अपनाना चाहें, जिस धर्म की उपासना करना चाहें, उसको करें। राज्य की तरफ़ से इसमें किसी प्रकार का कोई दबाव है, वो नहीं है। यदि पंथनिरपेक्षता के पक्ष में यदि तर्कों की बात करें तो पंथनिरपेक्षता के द्वारा सभी लोगों के साथ है, अल्पसंख्यकों को सुरक्षा प्राप्त होती है। राज्य द्वारा सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक जो नीतियाँ हैं, उनके निर्माण में धार्मिक आधार पर किसी प्रकार का कोई भेदभाव है, वो नहीं होता है। भारत में अनेक प्रकार के धार्मिक समुदायों के लोग रहते हैं और समाज धार्मिक है, इसलिए पंथनिरपेक्षता की उपयोगिता है। इसके द्वारा अल्पसंख्यक धार्मिक समूहों के प्रति भेदभाव नहीं हो सकता, उन्हें पूर्णतः धार्मिक स्वतंत्रता है वो प्रदान की जाती है। भारत में सांप्रदायिक दंगों के कारण पंथनिरपेक्षता पर सवाल उठाना तार्किक नहीं है, क्योंकि समस्या पंथनिरपेक्षता से नहीं बल्कि इसके उल्लंघन से है। इसलिए पंथनिरपेक्षता को अधिक व्यापक और गहरा बनाए जाने की आवश्यकता है। तो आज के हमारे इस वीडियो में हमने पंथनिरपेक्षता का जो टॉपिक है उसको डिस्कस किया है। पंथनिरपेक्षता का क्या अर्थ है, भारत के संदर्भ में पंथनिरपेक्षता क्या है, पंथनिरपेक्षता शब्द है उसको कब भारतीय संविधान में जोड़ा गया, क्या पंथनिरपेक्षता भारतीय संविधान के मौलिक ढांचे का अंग है या नहीं, पंथनिरपेक्षता के पक्ष में कौन से तर्क दिए जा सकते हैं, इन सब बिंदुओं पर आज के हमारे इस वीडियो में हमने डिस्कस किया है। आगे के जो हमारे वीडियो हैं वो इसी क्रम में जारी रहेंगे। धन्यवाद।